पाकिस्तान की जीप उस टाइम की युद में जो लेख के आये थे वो ये देखो जंडा लग रहा है पाकिस्तान का और ये टायर दो कितने साल पूराने का एक पूर ब्राउनी मसीन दो हेलो बायो गुड आफ्टरनून तो स्वागत आपका हमारी एक और नई वीडियो में और भाई दूप निकल चुकी है और टाइम हो चुका है एक बज़ के 23 मिनट रोड पे बकरियां गूम रही है बिल्कुल मस्ती में और राज्यस्तान में गूमने के एक ही मज़े है कि यहा को लिखके चलते हैं लोंगेवाडा लोंगेवाडा पर दिखाएंगे आपको जो पाकिस्तान के पूराने टेंक वगएरा जो पड़े हुए यहां पर हमने दिया ही नहीं उनको मना कर दिया आप नहीं देंगे वह उन्होंने लड़ाई होगी थी एक बार वो लेक्के आए पर यहीं रख लिया हमने अच्छा आपको पता है होता ही है काफी हमारे जोशी की हो जाता है देश में लोग बा क्या करते हैं कोई भी ऐसे कही होते है कुछ चीजी ले ले लेते हों देते नहीं तो भाई आप रस्ते का विव इंजुआए करें भाई खजान ऐसे बोलने वासरा था आपको अच्छान से कैसे आशी आ रही थी लेक्के नहीं देड़ा भाई लेकिन अपनी इंडियन आर्मीन रख लिए हो भाई यह मजाक था और मजाक शेट के आपको बताता है भाई युद हुआ था तो वो उसी टाइम से यही पड़े हुए है तो अब उनको देखेंगे जाकर आपको भी दिखाएंगे तो देखते रहे हमारी वीडियो अच्छे लगे लाइक जरूर करना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मैं वाप रस्तेगा व्यू इंजुआए करें काफी खुला था यहां पर अच्छे नजारे हैं नजारे तो क्या च्यारो तरफ रेत है और यह पेड़ है यह देखो आप मिट्टी के पाहड़ हैं आपको मिट्टी के पाहड़ दिखा देते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं तो भाई मोसम ऐसा देखती हुए ना थोड़ पर सिंगल सिंगल सा च्छोटी च्छोटी टैनिया इसकी और ज्यादा तर यह आप यह वाली जो पेड़ है ना यह वाली पेड़ है पता नहीं किस चीज गया यह तो भाईयों यह आ गया है बारत का आखरी कैफे रोईद गया पाणी लेने जोग यह रस्ते में कीप्तारी फक्री यूद में लेक के आई थे वो यह तो जीप पाकिस्तांग और यह वो टांक है पाकिस्तान दा जो यूद में पाकिस्तान दा यूद मने लेक के आए थे यह देखो जंडा लग रहा है पाकिस्तान का आई यह है टेंक पीब बॉइस ब्याल इस बाण में बाई अब रोहित को दिखाते हैं यह जीब पाकिस्तान यह लेक के आये थे यहां पर यहां पर खड़ी है काफी है तब की टेर लग रहे इसके यह जी यह चोटी तो होगे जीप की इससे काम करते हैं इससे गोमती है उस वाड़े से उपर नीच चूटती है पीछे से डलता है इसमें बंप डाल गे तब चलती है विल्कुल भाई सब फोर भाई फोर देखनी पड़ेगी हाँ फोर भाई फोर है वह वह एसी थोड़ी आएगी एक वहाँ पर यह टेंक तो आपको दिखाई दी हमने और दिखाते आगे यह बाई सब म्यूजियम यहां पर आपको ना दस पंदर मिंट की फिलम दिखाते हैं ज पर आपको 15-minute की movie दिखाएंगे थेटर है जो कि आर्मी वाडो ने बना रख आ है इस पर फिलम दिखाएंगे इसको 15-minute आपको यूदिके बारें बताएंगे कैसे क्या हुआ था कैसे राज यह इसने ले लिए आपके दादा जी ने ली थी घाटी ने एक बात बोली थी बो कि अपने इंडिया का सोख सतंब और इसके पिछे खड़ा है पाकिस्तान का एक ओ टेंग जो कि उसी उद्वे पकड़ा गया था और यह अपने अबीर सी वी आर सी यह देखवा पड़ ले ना पोजगर के वीडियो को यह वो टेंग पाकिस्तान का तुगिता बगाई खड़ा है टेंग थी 59 यह बेटल नाइटीन सेवंटीवन यह देखवा आप इन दिसम्मर नाइटीन सेवंटीवन एलफा कंपनी इंट्रिस पंजाब जाना आप यह पढ़ ले ना भाई पोजगर के बाई कितनी अच्छी लाइन लिख हुई है इस लाइन को इबर पढ़ना जरूर आप इसको अब आपको आगे लिखके चलते हैं जहां पर यह दो था यह यहां तक आ चुके थे टैंग यहीं खड़े करदिए अब आपको लेक्के चलेंगे वहां पर आगे जहां पर अपनी फोज़ेटनाती और वह देखो सामने जीप और भी खड़िया पाकिस्तान के आख है रोहित कुमार राजेस तो गायब हो चुके हैं वीडियो बनाने लग रहे हैं तो यह टैंक क्या कुछ समझ में है इसका आपको एक चीज में बता हूं जीतना मेरे वो यह इसका बैक बैक लग रहा है मेरे वी इसका पीछे होते ह लिए और फरंट होता हां कि जैसे की जैने इसकी कितनी मजबूत लुवा होता घा क्या है टैंक 59 है अच्चे दू आख देखाऊ है रहा खालता है जेख लांग जीप बैक चे जो शेल भाई ये लाईने जरूर पढ़ना आप जो भी लिखा हुआ ना काफी अच्छा लिखा हुआ है यह देखा हो देखो बिल्कुल डैमेज टो हैंके चलो चीज है क्या यह बीच में पत्थर को तोड़ के लगाएं यह जिसमें ना चले तो यहां पे ना तो जैसे कि पैर ना बै यह दिक्कत होती है ना निजगने में ऐसी उठे जाते हैं यह बिल्कुल करते हैं यह देखो आप इनको एक बर्जों में दिखाना हो पढ़ना जरूर अब अब आए जगजीत सिंग जी की वीर गात्ता पढ़ना पोज़कर के बर जरूर पढ़ना और यह बंकर यहां इसे बना रखें इसमें सिपही नीचे लेट-लेट के रहा ऐसे निकड़ जाते ते जो कि दिखे ना किसी को इसलिए बनाया जाते हैं यह दो रहाए नीचे शारी यह बोडर फिल्म में आपको यह दिखाई गई थी जो की बोडर फिल्म में आपने देखा होगा यही है वो और एक जीप यह खड़ी यहाँ पर और वो रहा टैंक जो कि बिल्कुल डैमेज पड़ा हुआ है पाकिस्तान का टैंक पाकिस्तान की जीप 1971 की फाइट किया यह तब की जैसे कि वह वहां पे है ना भनकर आ रहे है यहां पे जो किसी दिखाई ना दे उसमन को पुर इसके अंदर के निच्छे निच्छे जहाना पड़ता था इस बंकर जाने के लिए यह है यहां से सिद्धा जो कि अब बिल्कुली दब चुगा है यह देखो अब यह बिल्कुली दब चुगा है तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगे न तो लाई जरूर करना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे-चे कमेंट करके बदाना आमको कि आपको वीडियो हमारी कैसी लगती है तो चलो आगे और दिखाते हैं आपको अब कर रहा है दादा जी ने क्या बोला दादा जी ने बोला था बैटे लोंगी वाला होके आना है अच्छा वह आपे इंडिया पाकिस्तान का यूद दोया था अच्छा बढ़ा जोरदार शंगर्स किया था लोगों ने बजूर को बता रहे थे अच्छा बहुत प्राणे टाइन की बात है यह बढ़ा खूल खचर हो यह नाइंटीन सेवंटीवन आजी आज वहां हम दोल रहे हैं देख रहे हैं देख यह वाला एक बंकर यह यह यहां पर लेकि टैंक को रहे हैं यहां पर कफी पुराना डेमेज हो चुगा है बिलकुल तबका यहीं पड़ा हुए चैन वेन सब तुट्टी पढ़िये बिलकुल डेमेज है तबका ही खतं हो पड़ा है यह युदिकाई यह फूर वाइब हो जीप चोटा ट्रक तब का फूर वाइब हो रहा है तब का डेमेज बढ़ा हुआ और यह टायर दो कितने साल वो रहाने का 1971 से अब तक यह एक टैंक यहां घड़ा है पाकिस्तान का तभी का यह भी M4 Serum and Tank यह टैंक अपने इंडिया के दोनों तरफ एक एक खड़े है कर दो है कला इसे लोगंगेवाड़ वार मेमोरियल एक मेमोरियल गाइड मैप यह मैं और गाइड मैप यह दिर सिंग्जी विर्चकर समनित यह पुर्ब्रावनी मसीन गुण यह पाकिस्तान ने जब यूज की दें वह कबजे में ली हुई है यह पाकिस्तान से ली हुई मसीन में जो कबजे मिली हुई थी अब लुए वाण नाइटीन सेवंटीवन रोल ओफ यह भाई जी पिने आप देख रहें नाम कि सारे उस युद में सामिल थे जिनके नाम लिखे में जो सहीद हुए हैं सारे अपने देश के जवान यह विक्ट्री ओफ लोंगे वाड़ा कसमें जब लोंगे वाड़ा युद जीकता था तब कर आई हैं और यह प्लेन देखको आप छोटा फाइटर फाइटर तो नहीं है घर छोटा प्लेन ही हैं यह अपनी फ्लाइट वना रखी हैं यहां पे वना रखी फ्लाइट लेम परेड़ी चलोग अब यह तो आपने पड़ी लिया होगा इसका यह वो कुआ था जो बना रखा है ना जिसमें जैरीला कर दिया था पाणी को मारने के लिए जैरीला पाणी पीने से तो भाईयों आपको टैंक दिखा दिए जहाज दिखा दिए और बजितने भी कबजें में रखित सारी चीजी आपको दिखाई तो आपको यह लोंगा वाडा की वीडियो जो बोडर है अपना लोंगे वाडा कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी त करना अब यहां से निकल ली है चारो बैठ की गाड़ी में अब चलते हैं अपने गर की तरफ तो आपको रस्ते का वीडियो कराते हैं कहीं रूम लेंगे वहां दिखाएंगे बापको तब तक के लिए आप रस्ते का वीडियो करें यह अपना रूम है डबल बैड तो अब करते हैं रेस्ट काफी परेशान है ठक गए हैं ड्राइव करते करते हैं तो मिलते हैं आप से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और नए उता चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो मिलते हैं सुबह तब तक लिए बाई